Hello everyone, मेरा नाम तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल ScienceWorld. आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो Kepler के ज़रिए प्लानिटरी मोशन को लेकर नियम दिए गए थे वो क्या थे। देखिए, टोटल 3 रूल दिए गए हैं Kepler के ज़रिए प्लानिटरी मोशन को लेकर। इन सभी नियमों को समझने से पहले हमें कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन मालूम होना चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट मालूम होनी चाहिए कि प्लानिटरी मोशन को लेकर क्या पहले कोई थ्योरी आई है, तो वो नाम है जियोसेंट्रिक थ्योरी। देखिए, जियोसेंट्रिक थ्योरी टोलेमी एक साइंटिस्ट थे जिनके द्वारा दी गई। अब उनका कहना यह था कि अर्थ सेंटर है और बाकी सब हेवनली बॉडीज अर्थ के चारों तरफ घूमती हैं, पर लेकिन ऐसा सही नहीं है। इस थ्योरी को आगे चलकर चैलेंज किया गया, अपोज किया गया कोपरनिकस एक साइंटिस्ट थे उनके द्वारा। तो चलिए, ये तो एक बेसिक बात हुई। अब बात करते हैं जो Kepler के जरिए 3 रूल दिए गए प्लानिटरी मोशन को लेकर, उसमें फर्स्ट रूल क्या था, क्या स्टेटमेंट थी। देखिए, Kepler का कहना यह था, Kepler जो हमारे साइंटिस्ट थे उनका कहना यह था कि हर एक प्लानेट सन के चारों तरफ इलिप्टिकल रोटेशन में रोटेट करता है। अब सन को हमें किसी एक फोकस पर कंसिडर करना होता है जिसको हम फोकाई बोलते हैं। देखिए, एक्चुअल में क्या है कि फोकाई एक प्लूरल टर्म है, फोकस एक सिंगुलर टर्म है। जब हम इलिप्स की बात करते हैं तो मेजर एक्सिस जो होती है इलिप्स में, वहां पर दो फोकस पॉइंट को डिसाइड किया जाता है, F1 और F2। तो किसी भी एक फोकस पॉइंट पर आप सन को प्लेस करते हैं, ठीक है, और बाकी सारे प्लैनेट जो हैं वो सभी उस सन के चारों तरफ इलिप्टिकल रोटेशन में अपना ट्रैक दिखाते हैं। तो ये तो बात हुई Kepler के जरिए जो फर्स्ट लॉ दिया गया था प्लानिटरी मोशन के लिए, जिसमें क्या बताया उन्होंने कि हर एक प्लैनेट सन के चारों तरफ इलिप्टिकल रोटेशन में रोटेट करता है, ठीक है। Next, second law of planetary motion जो Kepler के जरिए दिया गया। सेकेंड लॉ में उन्होंने बताया कि प्लैनेट और सन को कनेक्ट करने वाली जो लाइन होती है वो लाइन स्वीप्स आउट होती है और कवर करती है equal area in equal interval of time, ठीक है। तो प्लैनेट और सन को कनेक्ट करने वाली जो लाइंस है वो इक्वल एरिया इक्वल टाइम में कवर करती है, ये सेकेंड लॉ में उन्होंने बताया। अब बात आती है थर्ड रूल की। देखिए, थर्ड लॉ में Kepler ने क्या बताया कि टाइम पीरियड का जो स्क्वायर होता है, टाइम पीरियड का जो स्क्वायर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सेमी मेजर एक्सिस के क्यूब के। तो T square remains directly proportional to the R cube. ये जो रूल है इसको टाइम पीरियड के नाम से भी, लॉ ऑफ पीरियड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने समझा कि Kepler ने जो 3 लॉ दिए थे प्लानिटरी मोशन को लेकर वो क्या थे, क्या उसमें फॉर्मूला है, क्या उसकी एक बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।